और दिमाग के अंदर ऐसा जुनून प्यादा करो कि यह जो मैं सीख रहा हूँ इससे मुझे पैसा मिलने वाला है ठीक है देखें मेरा ट्रेडिंग करने का जो फॉर्मॉला है बहुत सिंपल सा है अगर मैं कोई ट्रेड डालता हूँ तो मैं उसके चार तरह के रिजल्ट एक्सपेक्ट करता हूँ आपका सबसे बड़ा जो फ्रेंड है ठीक है वो आप खुद हो आप अपने आपको कभी धोगा नहीं दे सकते हो हलो फ्रेंड्स मैं जिया स्वागत करता हूँ सभी का हमारे यूटीब चैनल ओपन फर प्रॉफिट में चैनल जो टोटली डेडिकेटेड है और क्रिप्टो करनसी मार्केट निउस और अपडेट्स इसके साथ ही हम कुछ कोईन्स की प्राइस एनलिस करते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को क्लिक किजिए ताकि सारे इंपॉर्डन नोडिफिकेशन आप लोग तक पहुंच जाए दोस्तों आज के सेशन के अंदर मैं बहुत इंपॉर्डन टॉपिक को कवर करने वाला हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि कहीं न कहीं यह जो चीज है जिसके बारे में डिसक्स करने वाला हूँ वो हमारी एक successful trading जो होती है उसके अंदर बहुत बड़ा रुकावाट हो सकता है या हमारी trading में बहुत बड़ा loss भी करवा सकता है ठीक है तो मैं यहाँ पे आपके सामने discuss करने वाला दो चीज के बारे में जो भी हम trading वगरा करते हैं cryptocurrency की trading करते हैं stock market की करते हैं या forex की करते हैं ठीक है दो तरीके से लोग trading करते हैं इसके अंदर simple सी चीज है सबसे पहली चीज जो है लोग जो trading करते हैं using trading signals और दूसरे लोग जो trade करते हैं that is using the logic तो यहाँ पे मैं आपको trading signal और trading logic यह दोनों का difference बताने वाला हूँ और इसमें क्या नुकसान है और क्या फाइदा है यह सारी चीज आपको बताने वाला हूँ ताकि आज के बास से आप जब trading करेंगे तो आपको clear cut समझ आना चाहिए कि भाई मुझे signal को लेकर trading करना है या मुझे logically trading करना है ठीक है तेकि मेरे पास भी लोग बहुत सारे message करते हैं telegram पे करते हैं, email पे करते हैं वीडियो की नीचे जो comments होते हैं कि सार आप paid signals वगरा वो क्यों नहीं देते हैं आप हमें trading signals वगरा दीजिए ठीक है लेकिन honestly मैं अपने यहां से कोई भी trading signals वगरा नहीं देता हूँ मैं जो भी provide करता हूँ वो मैं provide करता हूँ trading with logics मतलब कि हम logic लगाते हैं हम सही अनुमान लगाते assumptions लगाते हैं कि यहां से market कहां जाएगा और कहां नहीं जाएगा that is called trading with logic जिससे हमें काफी अच्छा मुनाफ़ा मिलता है तो मैं जो भी आपको trading के बारे में आगे चलके बताऊँगा यह in future में जो भी बताऊँगा that will be based on logical aspects of trading logical aspects of technical analysis उन सब का mixture करके मैं बताऊँगा trading जो है बहुत important चीज है यह कोई IPL नहीं है कि आपने दो टीम के बीच में आपको कहीं से एक tip मिल गा कि यह टीम जी थी यह आपने इसमें लगा दिया ठीक है और end of the day आप सब को पता है कि क्या हो आता है कि हमेशा नुकसान ही होता है ठीक है ठीक है trading के अंदर risk involved होता है ठीक है और कुछ लोग होते है जिनको इन सब चीजों के बारे में कोई idea नहीं होता है risk के बारे में idea नहीं होता है वो दूसरों का जो trading वगरा देखते है कि हाँ इसने इस तरह से किया है बस उसको ही वापिस से copy करके वो करते हैं ठीक है without knowing के आगे जाके कितना risk है और यह बहुत dangerous चीजोती है ठीक है अगर आप मेरे से पूस्ते है तो मेरे सबसे trading with logic बहुत profitable compared with trading with signal क्योंकि अगर आपको signal वगरा मिलता है ठीक है 5 चे signal मिलते है उसमें से हो सकता है 1 या 2 में कभी आपको success rate ज़्यादा मिल जाता है लेकिन अगर आप logically trade करते हैं तो आपका जो success rate होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और loss का जो ratio होता है बहुत कम होता है और अगर आप logically trading करेंगे तो आने वाले समय में ठीक है आने वाले 4-5 साल के अंदर आप trading से बहुत अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं देखे मैं अपनी बात करूँ जब मैं भी इस field के अंदर नया था या और भी जो अभी नए beginners हैं उन सब की बात करूँ तो देखे trading जो होता है उसके result दो ही होते हैं या तो आपको इसमें profit मिलेगा या तो आपको loss मिलेगा ठीक है देखे तो जो एक बढ़िया जो trader होता है उसके लिए यह बहुत important और यह बहुत minor रखती है बात की winning ratio और उसकी जो winning accuracy वह इतनी जादा important ही रहता है कुछ लोग होते हैं जब उनको थोड़ा सा loss वगर हो जाता है तो बहुत frustrated हो जाते हैं कि यार इसमें तो नुनसान हो या next time इसे करना ही नहीं है ठीक है कि हम उसमें से निकल गए अगर वह भी नहीं हुआ तो मैं जो है उसमें से छोटा loss पकड़ूँगा ठीक है बड़ा लहीं छोटा loss पकड़ूँगा अब यहां पर पूछेंगे कि भाई छोटा loss क्यों बड़ा loss क्यों नहीं कि हम लोग भी trading करते हैं लेकिन साला पता चलता ह बहुत जबरदस loss हो जाता है अगर हमने leverage भी करते हैं तो पूरा का पूरा liquidate हो जाता है कुछ पता ही नहीं चलता है within seconds देखे मैं जो trading करता हूँ उसमें जो loss होता है उसमें मेरा सबसे ज़दा focus होता है ठीक है मैं loss को उस level तक बढ़ने ही नहीं देता हूँ मैंने जो fix किया है कि loss मुझे इतना ही चीए और इससे ऊपर आने से पहले ही मैं loss को cut कर देता हूँ ठीक है यह fund है simple सा तो यहाँ पर क्या होता है मुझे loss बड़े loss से मैं बच जाता हूँ और इससे क्या होता है कि मेरा जो account है मेरा capital है जो मैं trading के लिए use करता हूँ वो काफी safe रहता है तो ज मुझे पता है कि अगर loss हुआ तो मुझे बहुत छोटा सा होगा लेकिन अगर विन होगा तो मुझे बहुत बड़ा इसमें विन होगा या medium होगा नहीं तो ठीक ठाक जाएगा और यही fundा लेके मैं पूरे money trading करता हूँ और on average मैं निकालता हूँ तो month के end में जब मैं पूरा calculate करता है अपना profit and loss तो मेरा जो portfolio रहता है वो profit में ही रहता है वो minus में नहीं रहता है so simple सी चीज है जितने भी नए लोग बीगने कर सुनको मैं यह कहूँगा कि trade करते रहिए loss हुआ nothing to worry आपका loss बहुत छोटा है go with the next trade लेकिन जो indicators है जो trading strategy है logically उस पर आप पकड़ के चलिए ठीक है आप signals वगर आपे मत करें signals में आपको पता नहीं चलेगा जो कि जब तक आपके बास signals वगर आते हैं वो कहां से आते हैं वो signals से dump करने वाले है कि pump करने वाले क्या है कितनी देर में आप तक पहुंचते है ठीक है तो signals पर आप रहेंगे तो बहुत गड़बड़ वाल ठीक है और फिर आप हताश हो कि आप बोलेंगे यार इसमें तो कुछ है नहीं अनसरी टेंशन है और वहाँ पर सिगनल्स कम है पैसा भी दिया जा रहा हूँ ठीक है तो इसलिए मैं कहता हूँ कि ट्रेडिंग सिगनल वगर आप बिल्कुल फोकस मत करें लॉजिकल पॉइंट अब फोकस कीजिए थोड़ा सा समय लगेगा सीखने के लिए सीखिए मुझसे पूछे मैं भी आप लोग को सिखाऊंगा और यह सब ट्रेडिंग वगर के उपर मैं आप आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूंगा आगे चलके और यही सारी चीजें मैं अपने पॉर्टफ वगर मैनेज करो तो उनके पॉर्टफोलियो के ऊपर भी मैं यह सारी चीजें ही इंप्लिमेंट करता हूँ और end of the month उनका जो पॉर्टफोलियो रहता है वो of course at least 25 to 35% के प्रॉफिट के लेवल पे रहता है इसके साथ ही मैंने अभी मुंबई में कुछ ट्रेडिंग सेशन् का मना है चाहे वो stock market हो cryptocurrency हो तो सबसे पहले एक professional trader जरूर बनी है ठीक है थोड़ा सा वक्स लगेगा दो महीने लगेगा तीन महीने लगेगा छे महीने लगेगा ठीक है लेकिन छे महीने के अंदर जो कुछ आप सीखोगे वो सारी चीजें आप within one week या एक single trader के अंदर recover कर सकत हो believe me तब आपको किसी trading signal वगर की जरूत नहीं पड़े कि भाई वहां से signal मिल जाएगा तब मैं कुछ कर लो कुछ profit मिल जाएगा या कहीं पी आपको रोना नहीं पड़ेगा कि या सब कुछ loss हो गया या मैं कुछ समझ नहीं आ रहा है XRP उपर जाएगा कि नीचे जाएगा भी XRP का level क्या है ठीक है तो यह सारी चीजे clear हो जाएगी इसके उपर रिजल्ट हंडेड़ और वन परसंट आपको मिलेगा ठीक है ठीक है मैंने भी जब स्टार्ट किया था तो मैंने भी zero level से किया था मुझे कुछ नहीं पता था यह charts वगरा क्या है यह lines वगरा क्या है trend line क किसे करते है कुछ नहीं पता था ठीक है तो आपको इसके अंदर दिर्चस्पी लेनी पड़ती है आपको उस चीज को सीखना पड़ता है थोड़ा जुनून दिखाना पड़ता है और दिमाग के अंदर ऐसा जुनून पैदा करो कि यह जो मैं सीख रहा हूं इससे मुझे प फाइदा और प्रॉफिट देने वाला है लॉंग टर्म में रही बात मेरी तो मैं आप लोग को अफ्कोर्स टाइम टॉट टाइम जितने भी मेरे लॉजिकल ट्रेडिंग्स वगरा होते हैं जितने भी एसके लिए आप चिंता मत करिए ठीक है चाहे आप मेरे टेलिग्राम पर हो या ट्रेडिंग वीव पे मुझे फॉलोग कर रहे हैं ठीक है या ट्विटर पर हो या यूट्यूब पर हो जिव भी ट्रेडिंग वगरा से रिलेटेट कुछ भी आइडियाज आगते हैं या कुछ ब्यास ऐसा लगता है कि इस ट्रेडिंग के अंदर हमें करना चाहे यही मेरा मकसद है तो फाइनली दोस्तों देखिए इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यह कहूंगा चॉइस आपके ठीक है ऐसा कुछ मैं फोर्स फुली नहीं कर रहा हूं कि भाई यहां से आप ट्रेडिंग सिगनल वगरा मत लिए या उसमें फोकस में कीजिए मैं बैंक का पैसा डाल दो ठीक है आपने डाला खतम हो गया अगर ट्रेडिंग सिगनल इतना ही सही होता तो जहां से वो मिल रहा है था भाई वो खुद ही क्यों नहीं करते है इसको ठीक है तो यह सब क्या होता है कि कहीं एक से कुछ एक निउस ऐसी निकल के आती है कोई बड़ खुद सोचते हैं वो instantly आपके mind से निकलता है instantly chart को देख के निकलता है और instantly आप उस पर खुपर action ले सकते हैं और आपका सबसे बड़ा जो friend है थीक है वो आप खुद हो आप अपने आपको कभी धोगा नहीं दे सकते हो तो आप जो भी सीखेंगे उस पर जो भी assumptions करेंगे व प्लीज मेरो पुराने वीडियो को भी देख लेगे वहाँ पर मैं एक दम Saat्टिं से समझाए कि किस तर्शरा से करना है Indicators क्या होता है Candles क्या होता है पैटंस क्या होता है बहुत सारी चीजे मैंने उसके बताया है तो जो लोग फर्स्ट टायम आया है या जिन्हों मैं अभी तक कुछ इसके बार में study नहीं किया है तो पुराने वीडियो को भी एक बार go through कर लीजिए और इसके बाद मैं और एक वीडियो लाने वाला हूँ ठीक है एक series होगी वीडियो की जिसके अंदर मैं आपको लगबग 60 या 70 के आसपास patterns बताऊंगा ठीक है तो वो patterns बैल आइकन को क्लिक करना ताकि सारी important notifications आप लोग तक पहुंच जाए और कल Saturday and Sunday है तो काफी special special videos आने वाले है आप money making से आने वाला है cryptocurrency से related आने वाला है technical analysis से related आने वाला है तो Saturday और Sunday है वो काफी special होने वाला है बहुत कुछ इसके अंदर हम बढ़िया सीखेंगे ताकि हम बस इतना ही जल मिलेंगे नए वीडियो और न्यू अपडेट के साथ तब तक लिए टेक करें have a great day